यहां पर बहुत ही बड़िया कमपाजन होने वाला है पहले मैंने बता दिया था कि S20 FE vs IQ 7 Legend के बीच में कैमर कमपाजन हम डेलाइट में करने वाले है और अब आया है तो मैं वीडियो अब ही डालूंगा ठीक है और आपको फटक से मिल जाएगी और यहां पर देखो कि जो डीटेल्स हैं बहुत ही अच्छा है इनमें जो स्पेक्स हैं काफ़ी सिमलर सी है इससे दोनों के जो मेंन सेंसर वो 12 MP पे फोटोस लेते हैं इनमें आपको पोट्राइट के लिए सोरी गड़ी टेली फोटो लेंस मिल जाता है इल्टावाइट मिलता है तो आपको जो मेटसर मिलता है 除ा यहां पर आप देखो कि मैं स्ट्राइट आफ दिखा रहा हूं कि किसका यूआ जादा अच्छा है यहां पर देखो एल्टावाइट ज्यादा वाइड है यहां पर क्लिए आपको दिखे रहा है लेकिन जो फिशी एफेक्ट है दोनों में ही आपको मिलता है एक option है आप आफ कर सकते हो वाइड करेक्शन सेटिंग्स में जाके ऊपर त्री डॉट के ऊपर क्लिक करके वह मैंने वाफ रखा है यहां पर 2x और 3x में जो स्विचिंग है वह यहां पर आइको सेवें लेजन का मुझे क्विक लगता है और स्मूर्थ लगता है ठीक है ऐसा म वह कहीं नहीं आप कामरा आइको सेमेल लेजन काफी शाप तिखा रहें आपको अगर आप 20X आप सोच है को 20X तुम करो जरा बैक एक बड़ 20X करो आइको सेमेल लेजन के लिए अगर दिखते हैं तो मैं 20X करो यहां पर 25G में तो वह भी सिमले सा दिखता है यहां ठीक है त वीडियो में भी वैसा ही है 4K 60fps माक्स दोनों में मिलता है 8 के नहीं मिलता है इन दोनों में ही और आप अल्टरा वाइड से 4K रिकॉर्ड कर सकते हो 4K वीडियो में आप टेली फोटो सेंसर का यूज नहीं कर सकते हो तो यह मुझे अच्छा नहीं लगा और फ्लाक्शिप करना चाहिए गाइस कि इतना पैसा पेक कर रहे हैं तो एटलिस्ट देना चाहिए 30fps में आपको सपोर्ट एटलिस्ट देना चाहिए कंपनिस को मैं कह पोस्ट कर जाता है उसकी चिंता भी बिल्कुल नहीं करता है यहां पर देखो जो कलर साइंस है काईस दोनों में काफी बढ़िया है अगर को एक पिक करना हो तो मैं यहां पर सेट आफ दी क्यामरा सीधा सीधा आईको सेवन लेंड को पिक करूंगा कि कलर जो है वो काफी आ तो आप तो आपको एडवांटेज मिल जाएगा लेकिन आप करोगे तब यहां पर कुछ अलग ही मतलब यू अलग ही क्या बहुत अलग ही आया यहां पर काफी अच्छा है यह मुझे ठीक लगा यह फोटो में काई सब देखो इस फोटो में क्या ही बोलू ऐसा क्यू कर रह कि जो है डिफ्रेंस वो है हलका-फुलका लेकिन 30x मुझे लगता नहीं है तो कुछ काम का है नहीं कि 230x होना चाहिए वैसा 30x नहीं मिलता मुझे दोनों ही डिवाइस में यह देको 4K 60fps दोनों ही बहुत बढ़ी है है पर S20 FE की जो वीडू की कॉलिटी है वह जादा सुरुआत था ही अभी तक फोकसिंग इस अभी भी है ऐसा नहीं होना चाहिए कि फोकसिंग बिल्कुल नहीं करता है यह आपको मैनुली करना पड़ेगा S20 FE में इसा कोई इस्जी नहीं है स्टेबलेशन परफेक्ट है जो कॉलिटी फोकसिंग इस्जी इसमें कोई इस्जी नहीं है यहाँ पर जो मेंटेंस ऑफ एच्टी आरे वह काफी बढ़िया है जिसे कि आपको मैंने पहले ही कहा कि जो आई को चैना फोकस करता बैक पोड़ेट फोड़ोस आपको मिल जाएंगे जो लिटरली ऑमेजीन गाइस बहुत जादा मुझे अच्छा लगा अगर आपको कोई एक चूस करना पड़े ने अगर आप वीडियोस की तरफ ज्यादा फोकस रहते हो हमेशा वीडियोस आप ज्यादा निकालते हो तो आप आंक बंद करके आपको बहुत बड़ी है आपको स्विचिंग जो है वह काफी स्मूथ मिलता है लेंस के बीच में तो वह जादा अच्छा है सेंसस जो स्विच करते हैं बहुत अच्छा है कलर साइंस काफी अच्छा है ठीक है और अल्टरा वाइट जादा वाइड है बहले डीटेल का में लेकिन काफी वाइड है तो अब क्या पॉइंट्स बंते है आईकू सेवन लेजन के लिए वह आप नीचे कॉमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन सेक्शन में वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा और भी कई वीडियो से बहुत अच्छे वीडियो से वह भी आप देख सकते हो और आप बताना कि आपके लिए कौन सा जाता अच्छा है मेरे लिए गाइस परसनल रिव्यू बताओ तो फोट मिलते हैं ने एक सुड़ में दिस वाल अभी शेक यह और वाचिनीश शानिंग ओफ